Welcome to my YouTube channel study with Devbhoomi. Friends, आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Current affairs 2021। जैसा आपको पता है Uksssc vdo के लिए एग्ज़ाम जो होना है, ठीक है, आठ सौ चौवन पोस्ट के लिए वीडियो बीपीडीओ समाज कल्याण अधिकारी। तो आपको पता है वीडियो के एग्ज़ाम में चार से पाँच क्वेश्चन जो है वो Current affairs से पूछे जाते हैं और ओलंपिक से तो खासकर क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो टोक्यो ओलंपिक और जो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति है उससे संबंधित जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उन सभी को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की जो स्थापना हुई थी इसकी फुल डेट आप याद रखना तेईस जून उन्नीस सौ सॉरी तेईस जून अट्ठारह सौ चौरानवे में, ठीक है। इसकी फुल डेट आप याद रखना तेईस जून अट्ठारह सौ चौरानवे में जो है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना की गई थी। अगर आप अट्ठारह सौ चौरानवे भी याद रखेंगे तो ये भी आपके लिए काफ़ी होगा, ठीक है, क्योंकि इसी सब जो डेट है इसको आप आराम से याद कर सकते हो। तो सखोन में हुआ था, सखोन एक जगह है, ठीक है। अगर मुख्यालय की बात करता है कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ पे है तो लोसाने स्विट्ज़रलैंड में है, ठीक है। अब बात करें इसके सक्रिय सदस्य कितने हैं इसमें, तो सक्रिय सदस्य हैं एक सौ पाँच और मानद सदस्य कितने हैं बत्तीस। अगर क्वेश्चन पूछ लेता है इसमें अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और अन्य सदस्य सहित कितने होते हैं तो आप याद रखना पंद्रह, ठीक है। और अध्यक्ष को लगाकर इसमें पंद्रह सदस्य होते हैं, ठीक है। ये अलग हैं और ये वाला अलग हैं, ठीक है। तो दोनों को आपने सेपरेट करके याद रखना है। उसके अलावा आधिकारिक भाषा आपसे पूछता है, ठीक है, तो आधिकारिक भाषा है इसकी अंग्रेजी एवं फ्रेंच। इसके प्रथम अध्यक्ष जो रहे थे अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के, ये रहे थे डिमिट्रियास वेकेलॉस, ठीक है, जो यूनान के थे। कहाँ के थे गाइज? यूनान के। अगर आपसे पूछता नौवे या वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो थॉमस बाख, ठीक है, ये कहाँ के हैं? जर्मनी के हैं। कहाँ के हैं गाइज? जर्मनी के हैं। तो सबसे पहले प्राचीन ओलंपिक खेलों की जो शुरुआत हुई थी ये सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व हुई थी, ठीक है, ईसा पूर्व। कहाँ पर हुई थी? ओलंपिया शहर यूनान में, ठीक है। ये पॉइंट आप यहाँ से याद रखेंगे। अगर क्वेश्चन आपसे पूछता है कि आधुनिक ओलंपिक खेल की शुरुआत कब हुई थी तो अट्ठारह सौ छियानवे में एथेंस यूनान में, ठीक है। उसके अलावा देखिए अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की जो पहली भारतीय महिला सदस्य ही हैं नीता अंबानी। कौन है? नीता अंबानी है। चलिए भारतीय ओलंपिक समिति की बात कर लेते हैं क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। तो भारतीय ओलंपिक समिति की स्थापना जो हुई थी ये उन्नीस सौ चौबीस में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ चौबीस में। उसका मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। प्रथम प्रथम अध्यक्ष जो थे इसके जे जे टाटा थे और वर्तमान अध्यक्ष हैं इसके नरेंद्र बत्रा और वर्तमान में सचिव कौन है इसके? राजीव मेहता, ठीक है। अब देखिए ओलंपिक ध्वज की बात करें, ओलंपिक ध्वज, तो ओलंपिक ध्वज का जो सृजन हुआ था ये उन्नीस सौ तेरह में हुआ था। किसके कहने पर हुआ था? वेरोन पियरे डी कोबार्टिन के कहने पर जो है इसका सृजन किया गया था।
विधिवत उद्घाटन जो हुआ था ध्वज का, ये जून 1914 में हुआ था पेरिस में। और प्रथम बार जो ध्वज को फहराया गया था ये 1920 एड कौन कहाँ पर, एंटवर्प ओलंपिक में, ठीक है। एंटवर्प ओलंपिक जो हुए थे 1920 में, उसमें पहली बार इस ध्वज को जो है फहराया गया था। अब देखिए ध्वज की जो पृष्ठभूमि है वो सफ़ेद है, ठीक है। ध्वज की जो पृष्ठभूमि है ये वाली इसके पीछे की इस तरह से है ना ये पूरा, तो इसकी जो पृष्ठभूमि है वो सफ़ेद है और सिल्क का है ये, ठीक है। और इसमें पांच चक्र हैं, ठीक है। याद रखें कितने चक्र हैं, पूछता भी है कि जो ओलंपिक का जो है ध्वज है उसमें कितने चक्र होते हैं, कितनी रिंग होती हैं, ठीक है। तो आप याद रखेंगे पाँच हैं। तो इसमें पहला ये नीला होता है, पीला है, काला, हरा और लाल। ये पांच महाद्वीप को दर्शाते हैं, जो हमारे महाद्वीप है ना पांच, उनको दर्शाते हैं। अब देखिए जो नीला है, जिसमें नीला है, ठीक है, नीला गोला है, ये यूरोप को दर्शाता है। पीला वाला जो है ये एशिया को दर्शाता है, हरा वाला जो है ये ऑस्ट्रेलिया को दर्शाता है, काला वाला अफ्रीका और लाल वाला जो है उत्तरी व दक्षिणी अमेरिका को दर्शाता है। चलिए अगला है मिसाल, ठीक है। ओलंपिक जो मशाल है इसकी मशाल, ठीक है। तो ओलंपिक मशाल की जो शुरुआत हुई थी ये 1928 में हुई थी एम्स्टर्डम ओलंपिक में, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि ओलंपिक मशाल की शुरुआत जो है वो कब की गई थी, तो 1928 में एम्स्टर्डम ओलंपिक में। अब देखिए 1936 ईस्वी में जो बर्लिन ओलंपिक खेलों में जो है मशाल का जो एक वर्तमान स्वरूप है उसको अपना लिया गया था। तो ये भी याद रखना किस ओलंपिक में, बर्लिन बर्लिन ओलंपिक जो 1936 में हुए थे, इस तो मशाल का जो वर्तमान स्वरूप है उसको अपनाया गया था। इस मशाल को खेल शुरू होने के कुछ दिन पूर्व ही, जैसे टोक्यो में हुए थे बीस दो हज़ार बीस में होने थे, लेकिन कब हुए थे, 2021 में हुए थे, ठीक है। तो जब ये खेल शुरू होने वाले होते हैं तो एक मंदिर है वहाँ पे, हेरा मंदिर, इसको आप याद रखेंगे हेरा मंदिर, और ये ओलंपिया शहर यूनान में है। तो इसके इस मंदिर के सामने जो है एक इस तरह से मतलब मसाल होती है, ठीक है, काफ़ी बड़ी टाइप से होती है वो। तो वहाँ पे सूर्य की किरणों से जो है इस यहाँ पे मसाल को प्रज्वलित किया जाता है यहाँ पे। तो यहीं से एक मसाल अलग से लेते हैं वो लोग, ठीक है, इसको जलाते हैं और उस उस स्थान से खिलाड़ी जो है जहाँ पर ओलंपिक होगा, ठीक है, उस जगह तक लेके जाता है, मतलब बीच बीच में खिलाड़ी इसको लेते रहते हैं, ठीक है। तो ओलंपिक जैसी ओलंपिक जो आयोजन स्थल होता है वहाँ पे इस वहाँ पे जो ओलंपिक स्थान में एक मसाल होती है उसमें इसको लगा देते हैं, ठीक है। तो इस खेल का इस तरह से आरंभ हो जाता है। अब बात करें इसमें ओलंपिक पदक की, तो इसमें तीन होते हैं, स्वर्ण पदक, रजत पदक और कांस्य पदक। अब इसमें जो स्वर्ण पदक होता है गाइज, इसका जो व्रत होता है ये साठ मिमी का होता है, ठीक है, जो व्रत होता है इसका, और इस तरह से जो व्रत होता है ना, इस तरह से ये व्रत जो होता है ये साठ मिमी का होता है, और इसकी जो मोटाई होती है वो कितनी होता है, तीन मिमी की, ठीक है। उसके बाद रजत पदक की बात कर लेते हैं हम लोग।
तो रजत पदक देखिए इसका व्रत भी साठ मिमी का होता है और मोटा मोटा कितनी होती है इसकी, तीन मिमी। लेकिन इसमें ये पूछ देता है कि रजत और इसमें सोना कितना होता है, तो बयानवे दशमलव पाँच प्रतिशत इसमें रजत होता है और छः ग्राम इसमें सोने की परत होती है। उसके अलावा अगर कांस्य पदक की बात करें तो देखिए इसमें सत्तानवे percent percent copper, point five percent tin और टू पॉइंट फाइव जिंक, ये 2010 तक ये था कांस्य पदक का, ठीक है। उसके बाद जो Tokyo_Olympics हुआ, सॉरी जो टोक्योओलम्पिक हुआ है उसमें पिचानवे परसेंट तो कॉपर है और पाँच परसेंट जिंक है। तो यहाँ से क्वेश्चन बनने के चांस काफ़ी हो जाते हैं। उसके बाद बात करें हम ओलंपिक की शपथ की, तो ओलंपिक खेलों में जो शपथ की शुरुआत की गई थी ये 1920 में की गई थी, एंटवर्प बेल्जियम में जो ओलंपिक हुए थे वहाँ से। क्वेश्चन देखिए दो तरह से बनता है। पहले तो पूछेगा कि पहले आधुनिक ओलंपिक खेल कब हुए थे, तो अट्ठारह सौ छियानवे एथेंस में हुए थे। अगर क्वेश्चन पूछता कि प्रथम ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कब हुए थे, तो 1900 में हुए थे पेरिस फ्रांस में। दोनों ही पॉइंट आपने याद रखने हैं और दोनों ही पॉइंट काफ़ी महत्वपूर्ण है। जो शुभंकर होता है ना, शुभंकर इन ओलंपिक खेलों का, उनकी जो शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी। कब हुई थी गाइज? उन्नीस सौ अड़सठ में। और सबसे महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन बनता है ये बनता है ओलंपिक खेलों का जो टीवी पर विस्तृत प्रसारण हुआ था ये 1960 से हुआ था, ठीक है। जो रोम ओलंप जो रोम में हुए थे ना ओलंपिक खेल, रोम ओलंपिक 1960, तो तब से जो है इन खेलों को टीवी पर दिखाना शुरू किया गया था। चलिए अगला देख लेते हैं। अब देखिए क्वेश्चन यहाँ से बनता है, इस बार जो करंट का क्वेश्चन बनता है यहाँ से हंड्रेड परसेंट बनने के चांस हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन ये बनेगा कि इस बार के जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक थे कौन से नंबर के थे, तो आप याद रखेंगे बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2020, ठीक है। कहाँ पर हुए थे? टोक्यो जापान में। तो आपको पता है कोविड उन्नीस की वजह से जो है इनका आयोजन नहीं हो पाया था, तो इनका आयोजन 21 में हुआ था, ठीक है, तेईस जुलाई से 8 अगस्त 2021 में, ठीक है। तो ये 2020 के थे लेकिन हुए 2021 में थे। इस खेल का जो उद्घाटन किया था ओलंपिक का, ये जो जापान के सम्राट हैं नार, क्या नाम है उनका, नारू हितो, इन्होंने जो है इसका उद्घाटन किया था। शुभंकर काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका शुभंकर पूछा जाता है, तो मस्कोट इसका शुभंकर है, ठीक है। अब देखिए ओलंपिक मशाल को जो प्रज्वलित किया था ये नाओमी ओसाका ने किया था, जो टेनिस खिलाड़ी हैं जापान की, काफ़ी फेमस हैं, ठीक है। तो नाओमी ओसाका ने जो है ओलंपिक मशाल को प्रज्वलित किया था। अब देखिए कुल खेल स्पर्धाएं जो थी ये तीन सौ उनतालीस थी। कितनी थी? तीन सौ उनतालीस। अब इसमें किनका क्या क्या स्थान रहा आपको पता है, टॉप फाइव तो हमें याद ही रखने हैं, ठीक है। भारत का स्थान और टॉप फाइव ये तो आपने याद ही रखने हैं। तो पहले स्थान पर अमेरिका रहा, ठीक है, दूसरे स्थान पर चीन, तीसरे पर जापान, चौथे पर ब्रिटेन और पांचवें पर रूसी ओलंपिक समिति, क्योंकि इनको पांचों को ये सीरीज बाई भी वाइज भी पूछ सकता है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा पदक जो है अमेरिका ने जीते हैं, उनतालीस स्वर्ण, ठीक है। इनकी रैंक आप याद रख लेना, इनका स्क्रीनशॉट लेके, ठीक है, इसको आप लिख लेना क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है। अब देखिए सबसे हमें जो याद रखना है वो रखना है भारत का स्थान।
अड़तालीसवां स्थान मिला था भारत को, ठीक है, ओलंपिक में इस बार अड़तालीसवां। इसमें एक स्वर्ण जीता था, दो रजत और चार कांस्य, यानी टोटल पदक जो है सात जीते थे। क्वेश्चन यहीं से बना भी है कई बार कि भारत को टोक्यो ओलंपिक में जो है कितने स्वर्ण, कितने रजत और कितने कांस्य मिले, या कुल भी आपसे पूछ सकता है, तो आपको याद रखना है सात है टोटल, ठीक है। अब देखिए हॉकी की बात करें, हॉकी तो हॉकी में जो है जो पुरुष वाली है, पुरुष वाले में, ठीक है, पुरुष वाले की बात चल रही है, तो उसमें स्वर्ण पदक जो जीता था बेल्जियम ने, और रजत पदक जो जीता था ये ऑस्ट्रेलिया ने, और कांस्य पदक पदक जो मिला था ये भारत को मिला था। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है कि भारत को कौन सा पदक मिला था, तो कांस्य पदक भारत को मिला था। और जो महिला वाला है, ठीक है, महिला वाला जो हॉकी हुआ था उसमें स्वर्ण पदक नीदरलैंड को मिला था, रजत जो है अर्जेंटीना को, और कांस्य मिला था ब्रिटेन को, ठीक है। अब बात कर लेते हैं जिनको मिला था स्वर्ण, रजत और कांस्य। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं हम नीरज चोपड़ा जी की। तो नीरज चोपड़ा जो है इनको स्वर्ण पदक मिला था, भारत भारत को एक ही स्वर्ण पदक मिला है ना, तो ये नीरज चोपड़ा को मिला था किसमें, जेवलिन थ्रो में। इन्होंने कितने मीटर फेंका था, सत्तासी दशमलव अट्ठावन मीटर। ये इनको गाड़ी जो दी है ना सब, जो टाटा ने इनको गाड़ी दी है शायद सब, उसकी जो नंबर प्लेट है वो भी एट सेवन फाइव एटी है, ठीक है। तो इसको इस तरह से आप याद रखना, पूछ सकता है कितना मीटर इन्होंने भाला फेंका था, ठीक है। इसको हिंदी में भाला भी कहते हैं, ठीक है, जेवलिन थ्रो, क्योंकि आपको हिंदी में पूछ सकता है भाला, ठीक है, और इंग्लिश में पूछ सकता पूछ सकता है आपसे जेवलिन थ्रो। तो दोनों आपने याद रखना है किस राज्य से संबंध रखते हैं। वैसे पानीपत के हैं, और पानीपत कहाँ पर है, हरियाणा में, ठीक है, तो पानीपत हरियाणा से संबंध रखते हैं ये। दूसरा है मीराबाई चानू। तो मीराबाई चानू ने रजत पदक रजत पदक जीता है और ये भारोत्तोलक हैं और ये मणिपुर की रहने वाली हैं। रवि दहिया, इन्होंने भी रजत पदक जीता है, ये इन्होंने कुश्ती में जीता और ये कहाँ गए हैं, हरियाणा, ठीक है। तो ये तो हो गए रजत पदक वाले, ठीक है, ऊपर हो गए स्वर्ण पदक। अब बात कर लेते हैं कांस्य पदक। बजरंग पुनिया, इन्होंने कांस्य पदक जीता है कुश्ती में, ये हरियाणा के रहने वाले हैं। लवलीना बोरगोहेन, ये मुक्केबाजी में और ये कहाँ की रहने वाली हैं, असम की। पीवी सिंधु, ये बैडमिंटन से संबंधित हैं और ये कहाँ की रहने वाली हैं, हैदराबाद की रहने वाली हैं गाइस ये, ठीक है, हैदराबाद की ये रहने वाली हैं। और पुरुष हॉकी टीम, ठीक है, पुरुष हॉकी टीम को मिला था तो चार कांस्य पदक हो गए गाइस, दो रजत हो गए और एक स्वर्ण हो गया, ठीक है। तो सात पदक जो है भारत ने जीते हैं इस बार के टोक्यो ओलंपिक में। तो गाइज इसकी पीडीएफ को इसकी पीडीएफ का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना, ठीक है। और इसकी पीडीएफ को जब मर्जी आप पढ़ सकते हैं। काफ़ी अच्छे करके मैंने इस पीडीएफ को तैयार किया है आपके लिए कि अगर कोई क्वेश्चन बनता है यहाँ से तो वो आपसे बचना नहीं चाहिए, ठीक है। गाइस अगर आपको वीडियो देखी वन परसेंट भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल Study With Devbhoomi को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जब चैनल को सब्सक्राइब करें तो बराबर बने घंटे के निशान को जरूर क्लिक कर लें ताकि आप किसी भी वीडियो के नोटिफिकेशन को मिस ना कर पाएँ। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.